हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है आपके अपने channel non tech tech with S N Y में। मैं premwati yadav। आज हम homeopathy medicine Bovista lycoperdon के बारे में बात करने वाले हैं। ये क्या होती है? फंजाई है, ठीक है। इसका कॉमन नेम क्या है? पफ बॉल। ये जैसा कि आप देख रहे हैं, ये देखने में भी ऐसा ही है, ठीक है। इसके प्रूवर हैं डॉक्टर हार्ट लव, फंजाई फैमिली की मेडिसिन है। अब हम इसके स्फीयर ऑफ एक्शन की बात करें तो इसका बहुत अच्छा एक्शन हमें female genital organ, abdomen, blood and skin में देखने को मिलता है, ठीक है। और इसका पर्सन कैसा होगा हमें देखने में, इसमें हमें ब्लॉटेडनेस, पफी कंडीशन देखने को मिलेगी बॉडी सर्विस सरफेस में, इनलार्जमेंट के साइन मिलेंगे, ग्रेट फ्लैचुएंस देखने को मिलता है हमें, ठीक है। और जब ये पास भी करेगा फ्लैटस तब हमें आवाज़ के साथ, ठीक है। और इसमें डिस्टेंशन भी देखने को मिलता है हमें। अब हम इसके टेम्परामेंट की बात करें तो इसमें हमें नर्वस टेम्परामेंट देखने को मिलता है, साइकोसिस मियाज की मेडिसिन है, ठीक है। अब हम इसके जनरल सिम्टम्स को इसके नाम से याद करने की कोशिश करेंगे। आगे भी हमने बहुत सारी मेडिसिन को उसके नाम से ही पढ़ा है। बोविस्टा, ठीक है। इसमें क्या देखने को मिलता है हमें? ब्लॉटेडनेस। ओवर एक्जर्शन की वजह से क्या होता है, हमें सारी कंप्लेंट्स में एग्रावेशन देखने को मिलता है, ठीक है। वल्वा में क्या देखने को मिल रहा है? सोरनेस। ये यूजली हमें कब देखने को मिलता है? ल्यूकोरिया के बाद, जब बहुत ज़्यादा प्रोफ्यूज ल्यूकोरिया हो रहा हो वुमेन में, उस समय हमें वल्वा में सोरनेस देखने को मिलती है, ठीक है। Intolerance of tight cloth around the waist, ऐसा हमें लैकेसिस में भी मिलता है कि कमर के पास से पर्सन टाइट क्लॉथ नहीं पहनना चाहता, ठीक है, उसे अनकम्फर्ट फीलिंग आती है। ऐसा यूजली हमें मेंसेस के टाइम में देखने को मिलता है। और इस पर्सन में जो स्वेटिंग होगी ना, वो ओनियन लाइक स्मेल के साथ देखने को मिलेगा, जैसे प्याज जैसा गंध आ रहा है उसका पसीना, कुछ वैसा, ठीक है। अब हम इसके डिस्चार्ज की बात करें तो जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट है, टफ टिनेसियस स्ट्रिंगी डिस्चार्ज होता है, टी टी एस, हम इसे ऐसे याद कर सकते हैं, Tuesday Thursday Saturday, tough tenacious stringy discharge, ठीक है। और ऑकवर्डनेस, ऑकवर्डनेस की वजह से क्या देखने को मिलेगा कि उसके हाथ में कोई भी चीज़ है तो वो गिर जाएगी, उसमें बहुत ज़्यादा ऑकवर्डनेस देखने को मिलती है उसकी वजह से पर्सन के हाथ से, जैसे मान लीजिए उसने कप पकड़ रखा है तो कप नीचे गिरेगा तो टूट जाएगा, ठीक है। ऐसी सारी चीज़ें देखने को हमें मिलती हैं। और भी ऐसा हमें किसमें देखने को मिलता है? Apis mellifica and natrum mur. तो हम इसे याद कैसे कर सकते हैं? ए बौना, जैसे हमने, मैंने किसी को बौना बोल दिया, मतलब जो छोटे हाइट के होते हैं तो हम यूजली बोलते हैं ना बौना, तो अगर हमने बोल दिया तो वो क्या हो गया, ऑकवर्ड हो गया। ऑकवर्ड हुआ तो क्या हुआ, उसके हाथ से जो चीज़ थी वो गिर गई, ठीक है। तो ए फॉर यहाँ पे Apis mellifica, B for Bovista and N for Natrum mur, ठीक है। बोना, बी ओ एंड नेट्रम याद हो गया होगा आपको। अब हम इसके एक और सिम्टम की बात करें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसका हम आगे डिटेल में ही बात करने वाले हैं। इसमें मेंसेस जो होता है ना, हमें सिर्फ रात के समय में देखने को मिलता है। ऐसा हमें और किस में देखने को मिलता है, मैक कार्ब में, क्रियोजोटम एंड विरेट्रम एल्बम। तो हम इसे याद कैसे कर सकते हैं, जैसे कि एम बी के वी, मान लीजिए कोई के वी का बच्चा है, केंद्रीय विद्यालय, तो एम बी कब चलाता है, सिर्फ नाइट में। तो इसमें क्या है, नाइट में सिर्फ मेंसेस है। तो M for Mag Carb, B for Bovista, K V, K for Kreosotum, V for Veratrum album, ठीक है। अब हम इसके हेडेक की बात करते हैं। हेड कैसा होता है, इस पर्सन को ऐसी फीलिंग आती है, मतलब सेंसेशन होता है कि इसका हेड क्या हो गया, इनलार्ज हो गया है, स्पेशली कहाँ, ऑसीपुट से। डिस्टेंसिव हेडेक देखने को मिलता है हमें। इसकी वॉर्स हो जाती है कंडीशन अर्ली मॉर्निंग में एंड ओपन एयर से एंड लाइंग डाउन से, ठीक है। और उस समय हमें नोज से कैसा डिस्चार्ज देखने को मिलेगा, हमने पहले ही बात की है, tough, tenacious and stringy, T T S discharge देखने को मिलता है, ठीक है। ब्रेन में भी बहुत ज़्यादा डल एंड ब्रूज्ड पेन देखने को मिलता है। स्टैमरिंग लाइक का भी पेन देखने को मिलता है हमें। स्कैल्प में हमें ईचिंग मिलती है। वॉर्स हो जाती है इसकी कंडीशन, वार्म से सेंसिटिव होता है, तब तक इसका पर्सन स्क्रैच करता है जब तक कि ब्लीड ना हो जाए या सोर ना हो जाए, ठीक है। ये इसके हेड हेड की बात की हमने। अब हम इसके फेस की बात करते हैं तो हमें क्या देखने को मिलेगा, scurf and crust about nostril, मतलब क्या, ये जैसा कि आप देख पा रहे हैं क्रस्ट या स्कर्फ देखने को मिलेगा हमें नोज के अराउंड, ठीक है। और इसका लिप्स कैसा होगा, सॉलन देखने को मिलेगा हमें, चैप्ड होगी, जैसा कि ये फटी फटी सी ओंठ है, चैप्ड लिप्स हैं, सॉलन लिप्स है, ये इसमें ज़्यादा अच्छे से दिख रहा है आपको, सॉलन लिप्स होता है। ब्लीडिंग देखने को मिलती है हमें नोज से एंड पर्सन के गम से। एकने रहता है तो उसकी कंडीशन वॉर्स हो जाती है समय में, किसकी वजह से, अगर वो कॉस्मेटिक यूज कर रहा है तो, ठीक है। अब हम इसके एब्डोमेन की बात करते हैं तो कोलिक पेन देखने को मिलता है हमें इस पर्सन में। यूरिन कैसा होता है इसका, रेड यूरिन के साथ। और इस पर्सन को अच्छा कैसा लगता है, खाने के बाद, जैसे इस पर्सन ने कुछ भी ईट किया तो उसके बाद हमें रिलीफ देखने को मिलता है इसके सिम्टम में। मस्ट बेंड डबल से भी इसे अच्छा लगता है। इसका पेन हमें यूजली अम्बाइलिकस के अराउंड देखने को मिलता है। स्टिचेस होता है through perineum toward rectum and genital में, ठीक है। क्रोनिक डायरिया देखने को मिलता है स्पेशली ओल्ड पीपल में, एंड इसके वॉर्स हो जाती है कंडीशन नाइट में एंड अर्ली मॉर्निंग में।
अब हम इसके मेंसेस की बात करते हैं। हमने पहले ही बात की थी कि इसका बहुत ज़्यादा फ्लो हमें नाइट में देखने को मिलता है। M B K V, K V के बच्चे नाइट में एम बी का यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो इसके मेंसेस को हम डिटेल में देखते हैं। तो ये मिनोरेजिया मतलब एक्सेसिव अगर किसी को मेंसेस हो रहा है उस केस में, या मेट्रोरेजिया मतलब कभी भी मेंसेस हो जा रहा है, तब के लिए बोविस्टा क्या है, बहुत अच्छी मेडिसिन है, ठीक है। इसका टाइम क्या होता है, बहुत अर्ली हो जाता है menses, occasionally so every few days में भी हमें देखने को मिल सकता है बिटवीन पीरियड्स के। ब्लड का कैरेक्टर कैसा होता है, डार्क कलर का होता है या तो क्लॉटेड हमें ब्लड देखने को मिलता है, ठीक है। और मेंसेस के टाइम में हमें बीरिंग डाउन पेन भी देखने को मिलता है, ऐसा लगेगा कि कुछ नीचे आ रहा हो। यहाँ पे occasional show of menses blood every few days between periods, ठीक है। इसके साथ हमें और क्या देखने को मिलता है, intolerance of tight cloth around the waist. हमने पहले ही बात की थी कि टाइट क्लॉथ ये वेयर नहीं कर पाता, स्पेशली इसको कमर के पास से प्रॉब्लम होती है, ठीक है। अब हम इसके मोडालिटी की बात करते हैं। तो इसमें हमें एग्रावेशन देखने को मिलता है ओनली एट नाइट में, नॉट अ डे टाइम। अगर हम डे टाइम की बात करें मेडिसिन, तो जिसमें मेंसेस में एग्रावेशन हमें दिन के समय देखने को मिल रहा है, तो C C L, C C L, C for cactus, C for causticum and L for lilium tigrinum. ये सब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा है, तो आप नोट डाउन करते जाइएगा, ठीक है। और हमें मेंसेस के साथ में जो सिम्टम देखने को मिलते हैं उनको क्या बोलते हैं, कॉन्कोमिटेंट, मतलब जो किसी मेन सिम्टम के साथ चल रहे हों, ठीक है। तो डायरिया देखने को मिलता है बिफोर एंड ड्यूरिंग मेंसेस, मतलब पहले और उसके साथ में, ठीक है। इसका menses exam point of view से बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको मार्क कर लीजिएगा। अब हम इसके ल्यूकोरिया की बात करते हैं। इसका मेन क्या है सिम्टम ल्यूकोरिया में? ल्यूकोरिया हमें टेन डेज आफ्टर मेंसेस के बाद देखने को मिलता है। तो इसे हम कैसे याद कर सकते हैं, B C C, sorry B B C, B for borax, B for Bovista and C for conium. इसमें leucorrhoea ten days after menses देखने को हमें मिल रहा है। इसके ल्यूकोरिया का कैरेक्टर कैसा होगा, जैसे हमने बात की थी कि इसमें टी टी एस डिस्चार्ज देखने को मिलता है, मतलब थिक, स्टिंगी एंड टीनेशियस। और इसका ल्यूकोरिया जो होता है ना बहुत ज़्यादा एक्रिड भी होता है, वेरी मच एक्रिड होता है। और इसका डिस्चार्ज वाइट पार्ट जो एक का होता है ना वैसा भी हो सकता है, येलो कलर का भी हो सकता है, ग्रीन कलर का भी हो सकता है, विथ सोरनेस ऑफ वल्वा। हमने पहले ही बात की थी कि सोरनेस देखने को मिलता है इस वुमेन में। अब हम इसके स्किन की बात करते हैं, तो ये स्किन के लिए भी बहुत अच्छी मेडिसिन है। इस पर्सन की स्किन कैसी होगी, अनहेल्दी स्किन होगी, ठीक है। इरप्शंस जो होंगे ना ड्राई भी हो सकते हैं या मॉइस्ट भी हो सकते हैं, सूखे सूखे से या गीले, ठीक है। इसमें हमें इरप्शन से डिस्चार्ज कैसा देखने को मिलेगा, thick, tough, stringy and tenacious discharge देखने को मिलता है इरप्शंस से, ठीक है। ये आर्टिकेरिया के लिए भी बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसमें आर्टिकेरिया किसकी वजह से हो रहा है, ऑन एक्साइटमेंट, ठीक है। होल बॉडी में देखने को मिल सकता है हमें आर्टिकेरिया, जैसा कि आप देख रहे हैं ये आर्टिकेरिया की इमेज है, ठीक है।
और उसके बाद हमें क्या देखने को मिलता है, टिप ऑफ कोकिक्स में बहुत ज़्यादा ईचिंग देखने को मिलती है। इतनी ज़्यादा ईचिंग होती है कि पर्सन जब तक स्क्रैच करता रहता है जब तक कि उसमें ब्लीडिंग ना हो जाए, ठीक है। बट इसके बाद भी हमें रिलीफ देखने को नहीं मिलता है। और इसमें क्या देखने को मिलता है हमें, डीप इम्प्रेशन ऑन फिंगर्स। जैसे कोई भी ब्लंट इंस्ट्रूमेंट यूज कर रहा हो, सीजर, नाइफ, उसका क्या होगा, निशान बन जाएगा उसके हाथ में, ठीक है। अब हम इसके एक्सट्रीमिटीज़ की बात करते हैं तो हमें इसमें क्या देखने को मिलती है, ऑल जॉइंट में बहुत ज़्यादा वीकनेस देखने को मिलती है, ग्रेट वीकनेस। इसके drop thing from hand, object fall from powerless hand से, ठीक है। The patient drop cups, various other object, breaks them constantly. Weariness and weakness भी हमें देखने को मिलती है जॉइंट में। अब हम इसके माइंड की बात करें, माइंड के कुछ ज़्यादा सिम्टम्स नहीं है। इसमें इनलार्ज हेड देखने को मिलेगा, इसको ऐसा लगेगा कि सेंसेशन आएगा कि हेड क्या हो रहा है, इनलार्ज है, ठीक है। ऑकवर्डनेस की वजह से ड्रॉप थिंग देखने को मिलेगा, हमने पहले ही बात की है। और इसके हाथों से जो भी रहेगा वो गिर जाएगा, ठीक है। इसका पर्सन और क्या रहता है, सेंसिटिव होता है। अब हम इसके यूरिन सिम्टम की बात करें, फ्रिक्वेंट डिजायर होती है यूरिन पास आउट करने की। इवन अगर पर्सन ने सडन पास किया है उसके बाद भी इसको लगेगा कि इसे यूरिन पास आउट करना है, ठीक है। अब हम इसके जनरल मैनेजमेंट की बात कर लें तो इसमें एग्रावेशन हमें कब देखने को मिलेगा, मॉर्निंग के समय में, ओवर एक्जर्शन से, फुल मून में, ठीक है। आई होप ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल हो, आपको पसंद आई हो तो like, share and subscribe my channel. Thank you for watching.